आज हम आपको हिमाचल सरकार द्वारा पहारों पर रोड एक्सिडेंट को कम करने के एक तरीके को दिखाएंगे तो चलिए आपको दिखाते हैं हिमाचल के कांगडा से हमारे साथ ही परवीन की ये रिपोर्ट हमाचल प्रदेश के कांगडा में इस वक्त हम मौझूद हैं और यहां एक्सिडेंट के काफी सारे मामले सामने आते हैं मामला तब सामने आता है जब मोड पर कोई गाड़ी निकल रही होती है तो गाड़ी अगर अनकंट्रोल हो जाती है तो गाड़ी बिल्कुल नीचे के जाती है खाई में तो सरकार ने एक आइडिया लगाया और इस तरह के रॉलर्स जो है अर मोड पर लगाते हैं तो इससे क्या होता है जब गाड़ी स्पीड में मुडती है और स्पीड में मुडने के दौरान अगर गाड़ी अनकंट्रोल होती है तो इन रॉलर्स से टकराती है गाड़ी नीचे नहीं किरती है अमुमन क्या होता था जब यह रॉलर्स नहीं लगा थे सकार ने यह और यह रॉलर्स साल पहले लिवाई उसे पहले क्या होता था यह नहीं थे रास्ता साफ था तो गाड़ी अगर टकराती तो सीधा खाई में जाकर गिरती थी लेकिन अब क्या होगा लोगों की जिन्दगी बचाने के लिए ये रॉलर्स हैं गाड़ी टकराएगी और रॉलर्स के साथ घूमती हुई वो नीचे आ जाएगी तो ये फाइदा होगा इससे एक्सिदेंट बेशक होगा गाड़ी बेशक टूटेगी लेकिन इनसान की जिन्दगी बचाई जा सकती है और हिमाचल में प्रशासन ने हर मोड पर लगबग इस तरह के येलो कलर के रॉलर्स दिखाए हैं ये तो जिन्दगी बचाते हैं और रात में जब लाइट नहीं होती अंधेरा होती है तो ये जो इसके वाइट वाइट देख रहे हैं आप ये वाइट वाइट ये पूरा चमकता है बोस जब आप आएंगे तो ये आपको चमकता हो दिखेगा इससे पता चल जाता है कि ये बॉर्डर है और बॉर्डर से बच का चलना है तो ये ये दिमाग सरकार ने लगा ये तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आए दिन पहाडों के मोड़ पर गाड़ी अनकंट्रोल होने की वज़ा से खाई में गिर जाती है इसे कम करने की सरकार की ये योजना बहुत ही कारगर रही है फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं इंडिया टाइम 24 न्यूज